नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 जनवरी बुधवार शाम सवा पाँच बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज राष्ट्रीय युवा दिवस के मौके पर सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के एक प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन किया। इसे लगभग 122 करोड़ रुपए के निवेश से पुडुचेरी में स्थापित किया गया है। इस अवसर पर पीएम मोदी ने कहा कि आज युवा आप सभी को राष्ट्रीय युवा दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारत मां की महान संतान स्वामी विवेकानंद को उनकी जयंती पर मैं नमन करता हूं। आजादी के अमृत महोत्सव में उनकी जन्म जयंती और अधिक प्रेरणादायी हो गई है। उत्तर भारत में बीते कुछ दिनों से हाड़ कांपने वाली ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि इस हफ्ते के आखिरी में उत्तर पश्चिमी के मैदानी इलाकों और उत्तर भारत के कुछ हिस्सों में शीतलहर फिर लौट सकती है। मौसम विभाग के अधिकारियों ने मंगलवार को कहा कि पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तरी राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात में एक से दो दिन तक ठंडी सताती रहेगी। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट आएगी। 12 से 15 जनवरी के बीच पंजाब, उत्तरी राजस्थान, हरियाणा और चंडीगढ़ के अलग अलग इलाकों में शीतलहर चलने का अनुमान है। राजस्थान सरकार ने मंत्रिमंडल फेरबदल के करीब डेढ़ महीने बाद अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के एक संयुक्त सचिव बंशीधर कुमावत को ग्रामीण विकास राज्य मंत्री राजेंद्र सिंह गुड्डा का विशेष सहायक नियुक्त किया है। बंशीधर कुमावत को आज से करीब दो साल पहले 4 सितंबर 2019 को एसीबी ने दलाल के जरिए 4 लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया था। ऐसे अफसर को मंत्री गुड्डा के विशेष सहायक के पद पर पोस्टिंग देते ही प्रशासनिक और राजनीतिक हलकों में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। दागी अफसर को मंत्री के विशेष सहायक के पद पर जिम्मेदारी देने पर कई कारणों से सवाल उठाए जा रहे हैं। अब तक दागी अफसरों को मंत्रियों के विशिष्ट सचिव पद पर पोस्टिंग नहीं देते थे। राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा को आज सिप्ला लिमिटेड की ओर से सीएसआर के तहत प्रदेश के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए चिकित्सा उपकरण 700 नेबुलाइजर किट सौंपे गए। इस अवसर पर श्री मीणा सिप्ला लिमिटेड धन्यवाद देते हुए कहा कि सिप्ला की तरह अन्य संस्थाओं को भी आगे आकर आमजन के सहयोग के लिए प्रयास करना चाहिए। प्रशासन शहरों और गांवों के संग अभियान के अलावा संपर्क पोर्टल पर ही लोगों ने बिजली की 8.26 लाख शिकायतें मुख्यमंत्री कार्यालय तक भी पहुंचाई। बिजली महकमे से जुड़ी करीब 8 लाख से अधिक शिकायतें दर्ज कराई हैं। वहीं 1000 से अधिक शिकायतें लोगों ने मुख्यमंत्री कार्यालय तक भी की। हालांकि डिस्कॉम्स प्रशासन का दावा है कि अधिकतर शिकायतें दूर कर दी गई हैं, जबकि प्रशासन गांवों और शहरों के संग अभियान के दौरान भी कई लोगों ने शिकायतें दर्ज कराई।
एसीबी मुख्यालय से शासन सचिव के निर्देश पर स्वायत्त शासन निदेशक दीपक नंदी के आदेश के बाद चूरू जिले के सुजानगढ़ में नगर परिषद प्रशासन की आंख खुली। आनन फानन में मंगलवार को आयुक्त सोहनलाल नायक टीम के साथ नया बाजार क्षेत्र में पहुंचे व निर्माणाधीन अवैध व्यावसायिक परिसर को सीज किया। टीम ने परिसर के मुख्य दरवाजे पर चपड़ी सहित ताला लगाकर कार्रवाई को अंजाम दिया। टीम ने वरिष्ठ परोपकार उदय सिंह, सफाई निरीक्षक कलजीत सिंह, सहायक निरीक्षक मुन्नालाल मीना सहित करीब दो दर्जन कार्मिक शामिल थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के कोरोना संक्रमित होने के बाद उनके शीघ्र स्वस्थ होने के लिए आज राजस्थान के अजमेर स्थित सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसर चिश्ती की दरगाह में दुआ की गई। अजमेर दरगाह कमेटी की ओर से नायब सदर मुनवर खान एवं दुआगो सैयद मुनवर चिश्ती ने अन्य लोगों के साथ दुआ कर श्री सिंह के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की। राजस्थान में अजमेर जिले में 30 नए कोरोना संक्रमित मरीज सामने आए हैं। ब्यावर के कोविड प्रभारी अधिकारी शलभ टंडन के अनुसार ब्यावर में आज सुबह 24 लोगों के कोरोना संक्रमित पाए जाने की पुष्टि हुई है। में सात महिलाएं शामिल है। खाद्य तेलों की खुदरा कीमतों में अक्टूबर के बाद से गिरावट का रुझान है। प्रमुख बाजारों में खाद्य तेलों की खुदरा कीमतों में पाँच से बीस रुपए प्रति किलोग्राम की भारी गिरावट आई है। मूंगफली तेल का औसत खुदरा मूल्य एक सौ अस्सी रुपए प्रति किलो, सरसों तेल का एक सौ पचासी रुपए प्रति किलो, सोया तेल का एक सौ उनचास रुपए प्रति किलो, सूरजमुखी तेल का एक सौ बासठ रुपए प्रति किलो और पाम तेल का एक सौ अट्ठाईस रुपए प्रति किलो है। स्वर कोकिला लता मंगेशकर कोरोना से संक्रमित होने के बाद इन दिनों मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में आईसीयू में भर्ती है। उनकी भतीजी रचना शाह ने बताया कि उनकी कंडीशन अभी स्टेबल है और वे रिकवर कर रही हैं। उन्होंने यह भी कहा कि फिलहाल लता मंगेशकर को ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया है। रचना शाह ने एक न्यूज वेबसाइट से बात की और बताया, अधिक उम्र के कारण उन्हें कई समस्याएं हैं, ऐसे में डॉक्टर उनका खास ख्याल रख रहे हैं। वे अगले कुछ दिन और अस्पताल में ही भर्ती रहेंगी। खबरों के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को फोन कर लता मंगेशकर के स्वास्थ्य की जानकारी ली है। पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने प्रदेश के 33 आईएएस और 14 आईपीएस अधिकारियों को ऑब्जर्वर लगाया है। यह सभी अधिकारी चुनाव समाप्ति तक ऑब्जर्वर के रूप में कामकाज देखेंगे। इन सभी अधिकारियों को 14 जनवरी को सचिवालय कॉन्फ्रेंस हॉल में प्रशिक्षण दिया जाएगा।
डूंगरपुर शहर के कलेक्टरेट और कोर्ट परिसर में कोरोना का विस्फोट हुआ। एक ही परिसर में बने दोनों भवनों में 26 कोरोना पॉजिटिव केस आए हैं। सभी कमरों को बुधवार को नगर परिषद की टीम ने सैनिटाइज किया। ऑफिस खुलने के बाद भी परिसर खाली नजर आए। जिन ऑफिस में पॉजिटिव मरीज आए हैं, उन्हें बहत्तर घंटे के लिए सील कर दिया है। डूंगरपुर में आठ दिनों में दो सौ तिरपन पॉजिटिव केस आए हैं। राजस्थान में सरकारी स्कूलों में लेवल एक और लेवल दो के रिक्त पदों को भरने के लिए शिक्षा विभाग ने बत्तीस हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक के साथ ही विशेष शिक्षा के पदों पर आवेदन मांगे गए हैं, लेकिन अब तक राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा की पात्रता प्राप्त करने वाले 11 लाख से अधिक अभ्यर्थियों को पात्रता प्रमाण पत्र नहीं मिल पाए हैं। इस वजह से अभ्यर्थी भी असमंजस की स्थिति में है। लॉकडाउन में नौकरी गंवाने वाले उदयपुर के फैशन डिजाइनर रवि सोनी दुनिया की सबसे बड़ी ड्राइंग बनाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। जॉब छूटने के बाद जब वे मुंबई से उदयपुर लौटे तो कुछ अलग करने की ठानी। इसी जुनून में उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी ड्राइंग बना दी, जिसे Guinness book of world record में जगह मिली है। उन्होंने इटली के आर्टिस्ट के रिकॉर्ड को तो तोड़ते हुए वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज दो दिन के पंजाब दौरे पर पहुंचेंगे। वह बुधवार को मोहाली पहुंचेंगे, जहां वो पार्टी कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केजरीवाल पंजाब में पार्टी की तरफ से शत्रु चेहरे का ऐलान कर सकते हैं। इस दौड़ में सबसे आगे संगरूर से सांसद भगवंत मान हैं, जो धूरी से विधानसभा चुनाव लड़ सकते हैं। पंजाब की 117 विधानसभा सीटों के लिए 14 फरवरी को वोटिंग होनी है। इसे देखते हुए आम आदमी पार्टी 109 सीटों पर कैंडिडेट उतार चुकी है। अब सिर्फ आठ सीटों पर चेहरे उतारने बाकी हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।